अबश्का दोस्तों आप सब कहां एक वाफी स्वागत करते हैं दोस्तों RPC के दुवारा निकाले गई 300 पदों के उपर 2nd grade लाइबरेन भरती की हम बात कर रहे हैं इसके अंदर काफी candidates का ये issue था कि यहाँ पे कौन सी degree वाले इस application forms को भर सकते हैं तो आपको मैं आपको बता दूँ ये official notification की हम बात कर रहे हैं जो कि आप scheme पे देख पार हैं देखिए इसमें हम बात करें अनिवार ये section की होगे ताओ के columns में अगर हम चलते हैं तो यहाँ से आप यहाँ पे पढ़िए इसको graduate or equivalent examination recognized by the UCC with degree or diploma in laboratory science recognized by national council of teacher education oblique government देखिए इसका मतलब यहाँ पे ही होता है कि आपके पास में graduation आपके पास में graduation जिसमें आपने कर रखी anyway आप जिस subject में आपने कर रखी है साथ यहाँ पे अम बात करें कि यह जो degree है जो UGC approved जिस university से आपने believe का course किया है जिससे भी आपने किया है चैए कोई भी हो चैए वर्दमान हो चैए RU हो या फिर अनेक प्रकार की जो universities है private वो हो या फिर किसी भी authorized universities जो की UGC approved है उसके द्वारा जो believe का आपके पास में certificate मिला है या फिर dealive का आपके पास certificate मिला है दोनों ही इस बरती में allow है साथ यहाँ पर एगनू के द्वारा जो course यहाँ पर believe का दिया जाता है और dealive का दिया जाता है वो भी इसमें eligible होगे तो यहाँ पर यह कभी भी इसमें यह चीज नहीं लिखी हुई है कि इसमें private होना चैए फिर government से आपने जो भी किये यहाँ आपके पास में simple believe और dealive की डिग्री आपके पास में होना चाहिए युनिरसिटी आप किसी से भी या फिर किसी भी state से आप लेकी हो साथ यहाँ पर हम आपको बता दूँ कि यह जो डिग्री आपके पास में रहेगी वो उसी युनिरस्टी की अप्रूड होएगी जो युजिसी अप्रूड यहाँ पर यहाँ पर युनिरस्टी है उनके द्वारा जो यह डिग्री दी जा रही है वो सभी इसमें valid है पर देलिव की डिग्री हो यहाँ पर यहाँ पर इसमें valid होगे तो आप निशीत रूप से इस application forms को बर सकते हैं तो दोस्तों उमीद करता हम आपको वीडियो अच्छा लगा है